हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Swadist Chulha Plus Life में। तो आज की रेसिपी है हमारे गर्मियों में लेने वाली आइस टी की, जो बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, जो हमें हाइड्रेटेड रखती है और रिलैक्स देती है और हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाती है और हमारे बीपी को कंट्रोल करती है। तो इसके लिए क्या लेना है आपको, कुछ कलियाँ पुदीने की लेनी है, दो तीन स्लाइस लेने हैं नींबू के, शहद लेना है और नींबू का थोड़ा रस लेना है और जो चाय की पत्तियाँ हैं वो एक से दो चम्मच लेनी है आपको, ठीक है। उसके बाद आपको क्या, एक गिलास पानी को पैन में रखना है और उसको गर्म करना है। उसके बाद उसमें एक से डेढ़ चम्मच आप चाय की पत्ती डाल दीजिए और उसको थोड़ा अच्छी तरह पकाइए, ठीक है। अच्छी तरह मिला दीजिए उसको, उसको पकने दीजिए ताकि उसका जो टेस्ट है वो हमारे पानी में आ जाए और जो चाय बनेगी उसमें चाय की अच्छी जो है टेस्ट आए। फिर जब उबल जाए उसके बाद उसको ठंडा रखने के लिए थोड़ी देर गैस बंद कर दीजिए। तो हल्का कूल हो जाए तो उसको एक गिलास में या किसी भगोने में आप निकाल दीजिए, ठीक है। तो हम अभी हम फिलहाल एक गिलास बना रहे हैं, इसलिए एक गिलास थोड़ा कम हुआ है क्योंकि फिर एक गिलास बन जाएगा इससे वो। तो अब क्या करना है हमें, अब हमें दो से तीन क्यूब लेने हैं आइस के। उसके बाद उसमें हम डाल देंगे दो से तीन पत्ते अपने पुदीने के। उसके बाद इसमें हम दो से तीन स्लाइसेस डाल देंगे हम नींबू के जो हमने काट के रखे थे। और फिर हम इसमें डाल देंगे जो हमने नींबू का रस निकाला था, एक से दो चम्मच वो रस डाल देंगे, ठीक है। और उसके बाद हमने जो चाय छानी थी उसको हम इसमें डाल देंगे। तो जैसे ही उसमें वो चाय की पत्ती डालेंगे वाला पानी डालेंगे तो कलर में कुछ चेंज आपको नज़र आएगा क्योंकि इसमें नींबू का रस पड़ा हुआ है, ठीक है। उसके बाद नींबू की स्लाइस हम ऊपर से डाल देंगे और फिर उसमें हम शहद के एक से दो चम्मच आप शहद अपने जैसा आपको मीठा चाहिए उस हिसाब से इसमें शहद आप डाल दीजिए और उसको अच्छी तरह से मिला लीजिए ताकि पूरी चाय में आपका जो शहद है उसका मिठास मिल जाए। तो गर्मियों में ये आइस टी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर वज़न आपका ज़्यादा है, वज़न घटाने में भी हेल्प करता है ना, कैलोरीज और शुगर की मात्रा को भी कम करता है। अगर हृदय रोग से पीड़ित हैं तो हृदय रोग से भी बचाता है। इसमें मौजूद फ्लेवोनॉएड एक बेहतर एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है जो दिल की धमनियों और रक्त वाहिनियों में होने वाले सूजन को कम करता है और डायबिटीज़ में भी फ़ायदा देता है। उसके बाद इसमें आइस क्यूब जो बचे हमारे डाल देंगे और उसके बाद इसको हम डेकोरेट करने के लिए इसमें दो से तीन पत्तियाँ उसकी डाल दीजिए मिंट की, पुदीने की, और सजाने के लिए नींबू आप हल्का सा कट करके साइड में लगा लीजिए और अपने मेहमानों को पेश कीजिए और वो भी याद करेंगे कि आपने क्या ड्रिंक पिलाई उनको। और गर्मियों में रामबाण है, अगर आपको कहीं से लू लग रही है, कहीं गर्मी से आए हैं, तो अगर आपने एक कप ये पी दिया तो आपका जो पूरा रिफ्रेशमेंट हो जाएगा, पूरा रिफ्रेश हो जाएंगे आप। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, नए हैं चैनल में तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, have a nice day.